अनंत विजय कि ये साइलेंट वोटर कौन है भाई जो एग्जिट पोल को नहीं बताता है कि हम किसे वोट देंगे, और ये सीधे जब ईवीएम खुलती है तभी सामने आता है और ऐसी सुनामी देता है।
आ, मुझे लगता है कि आप लोग अभी एक्सिस माई इंडिया की बात कर रहे थे, वो भी 178 पे ही रह गए थे। मुझे लगता है उनका जो अपर लिमिट था वो 178 था, तो उन
नहीं, 178 से 200 का लिमिट।
नहीं नहीं वो लोअर लिमिट था 200।
अच्छा, 178 से 200 का लिमिट था। चलिए, तब वही एक पकड़ पाए, अन्यथा तो सब लोग। और ये जो वोटर थे, मुझे लगता है कि संगठन के स्तर पर जो काम हुआ Maharashtra में, भारतीय जनता पार्टी ने जैसे भूपेंद्र यादव को पिछले तीन महीने से वहीं रखा हुआ है, और भूपेंद्र यादव और संघ के लोगों ने मिलकर जो रणनीति वहाँ Maharashtra में बनाई, उसका बहुत असर मिले। लोग कह रहे हैं बटोगे तो कटोगे और ये ध्रुवीकरण हो गया, ये हो गया। मुझे लगता है उससे ज़्यादा अगर हम सकारात्मक रूप से देखें तो जो नुकसान भारतीय जनता पार्टी को जेपी नड्डा के बयान से हुआ था, जब उन्होंने संघ को लेकर कहा था कि संघ से ज़्यादा बड़े हो गए और अब उनकी आवश्यकता नहीं है मुझे, उसके बाद से जो कोर्स करेक्शन हुआ उसका परिणाम हरियाणा में भी दिखा और उसी का एक्सटेंशन के तौर पर मैं इसको Maharashtra में भी देखता हूं। हालांकि ये प्रति प्रश्न हो सकता है कि Jharkhand में ऐसा क्यों नहीं हुआ। तो Jharkhand के जो स्थानीय मुद्दे थे वो अलग थे, बिल्कुल अलग थे। हम जब जब आप Jharkhand पर बात करेंगे तो हम आपसे बात करेंगे। हरियाणा में जैसे संघ ने बहुत छोटी छोटी टोलियां बनाकर 20 से बाईस हजार मीटिंगें की थी, बहुत पारिवारिक स्तर तक पहुंचे थे। अभी एक अनुमान जो लोग बता रहे थे, जो मेरी बातें हो रही थी, उसमें उन्होंने बताया कि छियासठ हजार छोटी छोटी मीटिंग पूरे Maharashtra भर में की गई, तो उसका भी असर मिला। और जब वो लोग जाते हैं तो कहीं किसी पार्टी को वोट देने की बात नहीं होती, उसमें ये कहा जाता है कि आप ऐसा सरकार चुनिए जो मजबूत हो, जो राष्ट्र की बात करे, जो समाज की बात करे, जो जाति पाति को दूर करे। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक इसको भारतीय राजनीति में अभी सकारात्मक प्रचार का भी है, नकारात्मक का भी होगा, मैं उसमें इनकार नहीं कर सकता हूं, क्योंकि बाद के दिनों में जो हाई पिच पर गया, जिसमें आ, कटोगे तो बटो, बटोगे तो कटोगे भी आया, और उसके उसके प्रति उसमें प्रचार में ये भी आया कि आप दीन के नाम पर इकट्ठे हो जाओ, और जिस प्रकार से मोहम्मद अदीब जैसे लोगों ने वहां जाकर भाषण दिए, जिस प्रकार से वहां 18-19 मांगों का पर्चा बटा, मुझे मालूम नहीं सच्चाई क्या है, लेकिन जिस प्रकार से मोहम्मद अदीब का भाषण था कि दीन के नाम पर सारे मुसलमानों को इकट्ठा हो जाना चाहिए, और तौकीर रजा ने जो बयान दिया, या उसके बाद जो ये कहा गया कि अगर हम न होते, अगर कौम न होती तो पाकिस्तान लाहौर तक नहीं लखनऊ तक होता, तो इन सब बातों का असर जरूर हुआ होगा उन मतदाताओं के बीच में, जिसके बारे में संजय जी कह रहे थे कि 40% ऐसे मतदाता थे जिन्होंने तय नहीं किया था और वो आखिरी समय में भावना के आधार पर उन्होंने अपनी वोटिंग तय की होगी कि किस, किसको मतदान देना है हमें। तो इन्हीं सब चीज़ों का परिणाम हुआ। और जो भी साइंस होता है, मुझे लगता है साइंस को थोड़ा भावनाओं को पकड़ने में दिक्कत होती है। जो बहुत क्लैरिटी के साथ बोल जाते हैं उनको पकड़ने में दिक्कत नहीं होती, लेकिन जो इमोशंस के आधार पर वोटिंग होती है तो इमोशंस को पकड़ना थोड़ा मुश्किल होता है किसी भी साइंस के लिए।
ओके, और या फिर हो सकता है कि एक साइलेंट वोटर का एक नया एक ग्रुप खड़ा हो गया है, जैसे संजय जी और मैं बात कर रहे थे, शायद बेनिफिशरीज, कल्याणकारी योजनाओं के बेनिफिशरीज, लाभार्थी ऐसे हैं जो शायद खुलकर बताना नहीं चाहते कि वो किसे वोट देंगे, या मन नहीं बना पाए हैं या फिर बताना नहीं चाहते। इस पर अब कई हफ्तों तक बहस होती रहेगी, आगे करेंगे। मेरे साथ congress से ज्योति सिंह, हाँ,
नहीं, उसमें उसमें जैसे 10 सेकंड दीजिए मुझे। उसमें जैसे लोग कह रहे हैं ना कि लाड़की योजना वहां चल गया और यहाँ मैया बहन चल गया, तो दोनों जगह जो ढाई हजार और इक्कीस सौ रुपया देने की बात हुई महिलाओं को, तो हो सकता है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो कुछ आंकड़े मैं देख रहा था अभी, उन जहां जहां महिलाओं के वोट प्रतिशत ज्यादा हैं वहां वहां भारतीय जनता पार्टी जीती है। तो ये कहानी भी कुछ कहती है। आने वाले दिनों में सं, संजय जी जैसे लोग आंकड़ों का जब विश्लेषण करके हमें इनलाइटन करेंगे तो और हम लोग उस पर चर्चा करेंगे।
और मैं हाँ, और महिलाओं का वोट प्रतिशत इस बार पुरुषों से ज्यादा भी था, खासतौर से Jharkhand में।
हाँ।
संजय जी एक चीज और, इससे पहले मैं ज्योति सिंह मेरे साथ congress की तरफ से हैं, अरविंद तिवारी एनसीपी शरद गुट से, और अरुण सावंत जुड़ेंगे shiv sena की तरफ से। सभी का स्वागत है। पहले संजय जी ये बताइए, जब ये जो एग्जिट पोल होता है, ये तो जब पोलिंग बूथ से वोटर वोट देके निकलता है तब उससे सवाल जवाब होते हैं, आप तो पोस्ट पोल सर्वे भी करवाते हैं, तो पोस्ट पोल सर्वे में क्या सबके घरों पर जाकर नॉक करके और तब उनसे बातचीत करने की कोशिश की जाती है, और आ, क्या वो आपको लगता है ज्यादा पेनिट्रेटिव होता है?
आ, निश्चित रूप से सैंपलिंग कर पाना एग्जिट पोल में, साइंटिफिक सैंपलिंग कर पाना एग्जिट पोल में संभव नहीं है। एग्जिट पोल में उन्हीं लोगों का आप वोट, उन्हीं लोगों से बात करते हैं जो आपके बूथ पर वोट देने आए और जो वोकल होते हैं, जो बात करने को तैयार होते हैं। जब आप घरों पर जाते हैं तो आपके पास एक सूची होती है, आप सैंपलिंग करते हैं और उन लोगों के घर घर जाके बात करते हैं। आ, तो दोनों में फ़र्क है और आप उससे विस्तृत कुछ जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। एग्जिट पोल पे वो संभव नहीं हो पाता है। अब Maharashtra में इस बार और Jharkhand में जो हम लोगों ने किया था ये प्री और पोस्ट का मिक्स था, क्योंकि चुनाव के होने और काउंटिंग के बीच में सिर्फ दो दिन का फर्क था और इसी के लिए हम लोगों ने कुछ सर्वे पहले किया था और कुछ बाद में किया था।
ओके, तो।